स्वागत है जम्मू जन के Udaan IAS Administrative Academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। इस वीडियो में मैं बात करूंगा S I मुख्य परीक्षा जो होनी है उससे संबंधित छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण MCQs पर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। अगर आप S I mains की तैयारी कर रहे होंगे तो इस तैयारी को ध्यान में रखते हुए Udaan IAS Administrative Academy एक टेस्ट सीरीज लेके आ रही है जो कि 12 मार्च से प्रारंभ होनी। यह जो टेस्ट सीरीज है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड पर अवेलेबल है। कुल 18 टेस्ट यहां पर लिया जाएगा, जिसमें से अगर बात करें तो यह जो टेस्ट सीरीज है वो हमारे सभी ब्रांचेस पर अवेलेबल है। साथ ही यह बिलासपुर तथा कवर्धा में भी अवेलेबल कराया गया है। ब्रांच की मैं बात करूं तो हमारा रायपुर में ब्रांच है दो जगहों पर, एक हेड ऑफिस है रजबंधा मैदान और दूसरा सिटी प्लाजा में है। फिर उसके बाद अंबिकापुर ब्रांच है, दुर्ग में दो ब्रांच है, मालवीय नगर और आदर्श नगर में, राजनांदगांव ब्रांच और जगदलपुर ब्रांच पर। इस टेस्ट सीरीज से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। और आप अगर मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन करिए। चलते हम अपने पहले प्रश्न की ओर। प्रश्न है हमारा, इस राज्य के किस कलचुरी शासक ने सकल कोशलाधिपति की संज्ञा धारण किया था? सकल कोशलाधिपति की बात किया जाए तो कलचुरी शासक की बात करें, कलचुरी शासक जिन्होंने इस उपाधि को धारण किया था वो था पृथ्वीदेव प्रथम। तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी, पृथ्वीदेव प्रथम। अगला प्रश्न है, 1818 से 30 तक इस राज्य में ब्रिटिश संरक्षण काल में प्रथम अधीक्षक कौन था? अगर हम बात करें पूरे मराठा शासन अवधि की तो आप जानते होंगे कि मराठों का शासन काल रहा है सत्रह से अठारह सौ चौवन तक, और यह जो शासन अवधि वो पूर्ण रूप से क्या नहीं रहा है, राजतंत्रात्मक, अलग-अलग गतिविधि के कारण शासन प्रशासन बदलते रहा है। राजतंत्रात्मक की बात की जाए तो 30 साल ऐसा अवधि रहा है लगभग जहां पर राजतंत्रात्मक व्यवस्था आपको परिलक्षित होगा बिंबा जी और चिमणा जी के माध्यम से। फिर 1788 से 1818 तक आपको दिखेगा छत्तीसगढ़ नागपुर राज्य के अधीन एक सूबा के रूप में शासित होगा। फिर इसके बाद आप देखेंगे तो आपको दिखेगा 1818 से 1830 के अवधि, जिसमें नागपुर राज्य के रेजिडेंट के अधीन सुपरिटेंडेंट राज करेंगे अधीक्षक शासक के रूप में। और फिर आपको दिखेगा 1830 से चौवन तक नागपुर राज्य के रघुजी तृतीय के अधीन एक प्रशासनिक इकाई छत्तीसगढ़ जिला के रूप में। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है ब्रिटिश संरक्षण काल, ये पूरी अवधि में से ये अवधि ऐसा था जो ब्रिटिश संरक्षण काल में था। कैसे ब्रिटिश संरक्षण काल में था? तो हम पढ़ते हैं जब छत्तीसगढ़ का इतिहास पर बात होता है तब कि 1816 में तात्कालिक नागपुर का राजा कौन? अप्पा साहब भोसला। अप्पा साहब भोसला जो है वो अंग्रेजों से कर लेता है गुप्त संधि, और जब पेशवा का विद्रोह होता है तो अंग्रेजों के खिलाफ खड़ा हो जाता है अप्पा साहब भोसला। नवंबर 1817 में अंग्रेज इनके षड्यंत्र को समझ के अप्पा साहब भोसला को गिरफ्तार कर लेते हैं। तब नागपुर राज्य खाली हो जाता है। अब जब नागपुर राज्य की गद्दी खाली होता है तो परसों जी जिनका डेथ हुआ था 1817 में, उन्हीं का चचेरा भाई था अप्पा साहब भोसला। परसों जी की विधवा के समक्ष इन लोग प्रपोजल रखते हैं दुर्गाबाई के समक्ष कि आप बच्चे को गोद लीजिए। तो दुर्गाबाई जो है वो अपनी ननंद बानूबाई, मतलब परसों जी, परसों जी की बहन जो बानूबाई थी उसके बच्चे को गोद लेते हैं जिनका नाम था बाजीबा गुजर। और यही बाजीबा गुजर को जब गोद लेने का रस्म कंप्लीट हुआ जून 1818 में, तब वो था अल्पवयस्क, 10 साल का था। तब अंग्रेज नागपुर में राजकीय अधिकारी के रूप में, जिसको बोला गया रेजिडेंट, और उसी रेजिडेंट के अधीन छत्तीसगढ़ में अधीक्षक या सुपरिटेंडेंट राजकीय हैं। पहले रेजिडेंट हुए जेनकिंस और हमारे यहाँ पहले अधीक्षक हुए एडमंड। अब बात हो रहा है इसमें ब्रिटिश संरक्षण काल, प्रथम अधीक्षक कौन, मैं नाम ले ही डरे हूं, समझ ये हुआ आप मन है, कैप्टन एडमंड छत्तीसगढ़ में पहले क्या हुए, ब्रिटिश अधीक्षक हुए उस अवधि में। आपको सूचना दे रहे हैं कि Udaan IAS administrative academy CGSI mains भर्ती की, जिसमें आप जानते होंगे पेपर नंबर एक जो है वो गणित रीजनिंग का है और पेपर नंबर तीन जो है, जो कंपलसरी पेपर है उसकी बात करूं भाषा का है। उसके लिए एक विशेष कक्षाएं लेके आ रही है तेरह मार्च से। अब इनको क्यों लेके आ रही है उड़ान आईएएस एकेडमी, तो ये आप देखेंगे तो दो दो सौ अंक का है ये दोनों पेपर, चार सौ अंक की आपको तैयारी कराई जाएगी, जिसमें ये जो क्लासेस हैं आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड पर अवेलेबल होगा। साथ में दोनों ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो उनको रिकॉर्डेड वीडियो भी प्रोवाइड किया जाएगा। यह जो है उड़ान आईएएस एकेडमी के हेड ऑफिस में प्रारंभ की जाएगी, जिसका समय होगा सात बजे से साढ़े नौ बजे के बीच सुबह। अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं हमारे इन दिए गए नंबरों पर। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिकारी ने इस राज्य की राजधानी रतनपुर से रायपुर स्थानांतरित की? मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि 1818 से 30 की अवधि में छत्तीसगढ़ में नागपुर राज्य के अधीन अधीक्षक लोग शासन किए और इसी को बोलते हैं ब्रिटिश संरक्षण काल। तो इसी काल में छह अधीक्षकों की नियुक्ति हुई। पहले थे एडमंड, जैसे दूसरे अधीक्षक आए एगेन्यू, जब एडमंड अपॉइंट हुए तो बोलते हैं इतिहासकार जून 1818 में इनको अपॉइंट किया गया हाँ अधीक्षक के रूप में, लेकिन सवा महीना ही शासन कर पाया था। जून 1818 की बात करूं, सवा महीना समझा तो हूं, तो जून ले एक महीना ले ले, जुलाई और सवा महीना के मतलब सात दिन ले लेगा। तो समझ सकते हो आप मन हा कि ये जो अगस्त के पहली वीक में या फिर दूसरा वीक में कहानी खत्म हो गई हुई। अब आते 1818 में कौन? एगेन्यू। 1818 से 1825 तक एक अधीक्षक के रूप में शासन करते हैं, सेवाएं देते हैं एगेन्यू। और इनका महत्वपूर्ण उपलब्धि में से एक जो है जिसमें इस क्वेश्चन का आंसर है वो है राजधानी परिवर्तन। रतनपुर जो प्रशासन का केंद्र था वो अब रायपुर स्थानांतरित होगा। तो उत्तर है इसका रायपुर स्थानांतरित हुआ राजधानी रतनपुर से, वो व्यक्ति थे एगेन्यू। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, मेजर एगेन्यू। आपके लिए नई सूचना है, Udaan IAS administrative academy prelims तथा मेंस की तैयारी के लिए, इंटीग्रेटेड तैयारी के लिए एक फाउंडेशन बैच लेके आ रही है। और यह फाउंडेशन बैच जो है वो इंग्लिश मीडियम का है, जो कि आपको दोनों मोड पर, ऑनलाइन ऑफलाइन मोड पर अवेलेबल होगा। यह बैच जो है वो 15 मार्च को शुरू हो रहा है, जिसकी समय होगी सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े दस बजे के बीच। इंग्लिश मीडियम का ये बैच है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। विशेषता है इस बैच की, इसमें जो है वर्तमान परीक्षा की जो प्रणाली है उसको ध्यान में रखते हुए आपकी इंटीग्रेटेड तैयारी करवाई जाएगी। साथ ही आपको प्रत्येक क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो और क्लास का पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाएगा, तो ज्वाइन करना नहीं भूलिएगा। ये हमारे ब्रांच आ रहा है वो है आपका सिटी प्लाजा ब्रांच रायपुर में नई बैच शुरू हो रही है 15 मार्च को। इंग्लिश मीडियम की बैच है, सुबह साढ़े सात बजे से साढ़े दस बजे के बीच इसकी समय अवधि है। प्रश्न है, नागपुर के रघुजी भोसला प्रथम के किस सेनापति ने इस राज्य में कलचुरी प्रभुत्व को लगभग समाप्त कर दिया? जब रघुजी भोसला या रघुजी प्रथम जिसको बोलते हैं उनकी बात होती है तो 1732 से 55 तक ये भोसला गद्दी में रहा। इन्हीं के चार संतानें थी, जानकोजी, मधोजी, सांबाजी और बिंबाजी। बिंबाजी जानते हैं आप छत्तीसगढ़ के पहला मराठा शासक थे। इन्हीं के सेनापति थे कौन? भास्कर पंत। भास्कर पंत। और भास्कर पंत के द्वारा बंगाल अभियान के दौरान 1741 में हमारे यहाँ आक्रमण। तो जानना है आपको, उत्तर होगा इसका भास्कर पंत रघुजी प्रथम का सेनापति था। अगला प्रश्न है, अगस्त 1930 में इस राज्य में किस स्थान पर जंगल सत्याग्रह हुए? जब जंगल सत्याग्रह की बात होती है, फॉरेस्ट मूवमेंट की बात होती है, तो हमारे दिमाग में आता है सविनय अवज्ञा आंदोलन का फेस पहला। पहले फेस में ही जितने भी फॉरेस्ट मूवमेंट्स थे वो हुए थे।
तो पहले फेज की बात किया जाए जंगल सत्याग्रह को लेकर, ये हटा ही देना है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से सरगुजा क्षेत्र हटा देना है। फिर आपको फॉरेस्ट मूवमेंट दिखेगा दुर्ग क्षेत्र में, लेकिन अभी 30 की बात हो रही है और वो भी अगस्त की बात हो रही है, तो मैं ले रहा हूं वो है धमतरी। यहाँ से पांच जिला ऐसा जानते होंगे इस डिवीजन में, अभी काम का है दो जिला, एक महासमुंद और दूसरा धमतरी। फिर दुर्ग डिवीजन में जिलों की संख्या है सात, ऐसा जानते होंगे, कबीरधाम, खैरागढ़, छुई खदान, गंडई, राजनांदगांव, मोहला, मानपुर, अंबागढ़ चौकी। इसमें लेना है आपको बालोद, बालोद, धमतरी, महासमुंद। फिर आप ऊपर चले गए तो ये पड़ेगा आपको Mungeli, left to right, Gaurela Pendra, Bilaspur, Sakti, Janjgir Champa, Korba, Sarangarh, Bilaigarh, Raigarh. अब इसमें जो आपको लेना है वो है उस समय के जंगल सत्याग्रह में बिलासपुर, ये आपका कोरबा, जांजगीर चांपा और फिर पड़ेगा आपको सारंगढ़, बिलाईगढ़ जिला का लोकेशन। इन जिलों के कुछ कुछ लोकेशंस पे जंगल सत्याग्रह हुए। अगर बात किया जाए धमतरी के लोकेशन, तो धमतरी का दो लोकेशन है, जून 1930 गट्टा सिल्ली, यहां से जंगल सत्याग्रह हुआ था, और अगस्त 1930 रुद्री नवागांव। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बात कर रहा हूं, तो प्रश्न आपको पूछा गया अगस्त 1930, उत्तर यहीं से है। देख सकते हैं आप अगस्त 1930 में कहाँ जंगल सत्याग्रह हुए, तो जंगल सत्याग्रह हुआ है वो है रुद्री नवागांव। तमोरा सितंबर में होता है, पोड़ी भी जुलाई की कहानी है, मोहबना भी जुलाई की कहानी है, ठीक। तो मोहबना पोड़ी हम बोलते हैं वो एक साथ है, जुलाई महीना का है, 1930 में बालोद जिला की घटना है। तो अभी उत्तर है आपका ऑप्शन ए इस प्रश्न का अनुसार। इस राज्य में 1920 में हुए प्रथम मजदूर हड़ताल का नेतृत्व किसने किया? जब हम पढ़ते हैं मजदूर हड़ताल तब बीएनसी का नाम आता है, और इसी बीएनसी के मजदूरों ने आंदोलन किया जिसको हम लेबर्स मूवमेंट, मजदूर आंदोलन के रूप में पढ़ते हैं। और पहला मजदूर आंदोलन संचालित हुआ था 1920 में, ठाकुर प्यारेलाल सिंह के नेतृत्व में यह आंदोलन संचालित हुआ। तो इसका ऑप्शन है ए, ठाकुर प्यारेलाल सिंह। फिर आप जानते होंगे ठाकुर प्यारेलाल सिंह को सस्पेंड कर दिया गया था रियासत क्षेत्र से, लेकिन सस्पेंशन ऑर्डर फाइनली रद्द किया गया।
प्रश्न है, राष्ट्रीय भावना विकसित करने हेतु इस राज्य के राजनांदगांव में 1909 ईस्वी में कौन सा संगठन स्थापित किया गया था? जब 1909 ईस्वी की बात होती है तो 1909 में हम पढ़ते हैं सरस्वती पुस्तकालय। सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना की गई थी और ठाकुर प्यारेलाल सिंह इस सरस्वती पुस्तकालय के संगठन करता थे। तो आप देख सकते हैं क्या है, तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब है, सरस्वती पुस्तकालय। अगला प्रश्न है, इस राज्य के किस स्थान से 1900 ईस्वी में प्रथम समाचार पत्र छत्तीसगढ़ मित्र प्रकाशित हुआ? छत्तीसगढ़ मित्र की बात की जाए तो छत्तीसगढ़ मित्र के प्रकाशन ये तो दे ही दिया है। संपादक कौन थे? तो दो लोगों का नाम मिलता है। संपादक में एक व्यक्ति है, वो है पंडित माधव राव सप्रे जी, पंडित माधव राव सप्रे, और दूसरा नाम है वो है आपका पंडित रामा राव चिंचोलकर। पंडित माधव राव सप्रे और पंडित रामा राव चिंचोलकर, ये दो नाम आपको मिलेगा। फिर आप देखेंगे इसके प्रकाशक के रूप में तो वो है वामन राव लाखे, वामन राव लाखे ये प्रकाशक है। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कहाँ से ये प्रकाशित हुआ, तो पेंड्रा रोड से, जो कि आज गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला का हिस्सा है। उत्तर है इसका ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, इस राज्य के कंडेल ग्राम में 1920 ईस्वी में कौन सा सत्याग्रह का आयोजन हुआ था? तो कंडेल गांव का इतिहास जुड़ा हुआ है, कंडेल आता है धमतरी में, इतिहास जुड़ा हुआ है इसका किसान आंदोलन से, और किसानों ने आंदोलन किया था नहर सत्याग्रह के रूप में, सिंचाई के लिए पानी के रूप में। तो उत्तर है इसको ऑप्शन सी, सितंबर 1930 में एक सभा के माध्यम से आंदोलन शुरू होता है। आपके लिए एक जरूरी सूचना है, Udaan IAS administrative academy city plaza branch में गणित, रीजनिंग, हिंदी तथा अंग्रेजी, या मैं यूं बोलूं कि पेपर एक और पेपर तीन की संपूर्ण तैयारी के लिए, जिसका वेटेज आप जानते होंगे जो कंपलसरी पेपर है उसमें भाषा का और अंक गणित और रीजनिंग का महत्वपूर्ण योगदान है। 400 अंक का ये प्रश्न पत्र है, दोनों मिला दिया जाए तो। इसी के मद्देनजर एक विशेष कक्षा प्रारंभ की जा रही है SI mains के प्रिपरेशन के लिए। स्पेशल बैच है यह, सिटी प्लाजा ब्रांच में आ रही है, जिसका समय होगा शाम को साढ़े छह बजे से नौ बजे के बीच। अधिक जानकारी के लिए आप चाहे तो आप हमारे हेड ऑफिस और सिटी प्लाजा ब्रांच से संपर्क कर सकते हैं, नहीं तो इन नंबरों पर आप कॉल कर सकते हैं। प्रश्न है, इस राज्य में ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट के रूप में कैप्टन एगेन्यू का महत्वपूर्ण कार्य निम्नलिखित में से कौन था? अगर एगेन्यू के कार्य की बात किया जाए तो इसका पहले शासन अवधि जान लें आप, 1818 से 1825 तक ये रहे हैं क्या।
ब्रिटिश अधीक्षक। और इसी अधीक्षक शासनकाल में पहले अगर कार्य की बात किया जाए प्रशासनिक कार्य के रूप में, तो इनका प्रशासनिक कार्य है राजधानी परिवर्तन और परगनों का पुनर्गठन। राजधानी परिवर्तन और परगनों का पुनर्गठन। जो परगना था उसका ये पुनर्गठन करते हैं। 27 से जो केंद्रीकृत व्यवस्था के तहत उसको नौ कर देते हैं। फिर इसके विद्रोही गतिविधियों को देखें जिनका इन्होंने दमन किया, विद्रोहों का दमन या विद्रोह का दमन। विद्रोह के दमन के रूप में हम क्या पढ़ते हैं? तो विद्रोह के दमन के रूप में हम पढ़ते हैं कि इन्होंने महारसिया के विद्रोह का दमन किया, एक। दूसरा हम पढ़ते हैं सावंत भारती, अपने शासनकाल में अपने कुशल प्रशासन से। तीसरा हम पढ़ते हैं वो है सोना खान के राम साय जी का विद्रोह, राम साय का विद्रोह। और एक हम पढ़ते हैं परलकोट जमींदारी से विद्रोह, गैंद सिंह का विद्रोह। इनके समय विद्रोही गतिविधि और इन गतिविधियों पर इन्होंने नियंत्रण स्थापित किया। ये एगेन्यू के शासनकाल की महत्वपूर्ण घटना के रूप में हम वर्गीकृत कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं राजधानी परिवर्तन, रतनपुर से रायपुर को राजधानी बनाए, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। बात किया जाए अगर अगले प्रश्न को लेकर, इस राज्य के निम्नलिखित में से किस स्थान पर जनवरी 1922 में आरक्षित जंगल से पेड़ काटकर बेगारी के विरुद्ध अपना क्षोभ प्रकट किया था? जनवरी 1922, ये है डेट 21 जनवरी 1922। 21 जनवरी 1922 जब हमारे देश में असहयोग आंदोलन, आंदोलन जो चल रहा था वो था असहयोग, नॉन कोऑपरेशन, असहयोग आंदोलन संचालित हो रहा था। और इसी असहयोग आंदोलन के दौरान सिहावा नगरी क्षेत्र से जंगल सत्याग्रह हुआ 21 जनवरी 1922। हम जंगल सत्याग्रह के रूप में पहली घटना इसी को देखते हैं। कहाँ हुआ? तो सिहावा नगरी की कहानी है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। हमारे यहाँ जितने भी जंगल सत्याग्रह अधिकतर घटना सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान हुई है। इसके अलावा बाद में भी घटी, हम ऐसा नहीं बोल रहे हैं। 1938 में जंगल सत्याग्रह होता है छुई खदान। उन्नीस सौ उनचालीस में डोंगरगढ़ के पास बदरा टोला से जंगल सत्याग्रह होगा। उन्नीस सौ उनचालीस में ही डौंडी लोहारा जंगल सत्याग्रह होता है। लेकिन अधिकतर आप देखेंगे तो 1930 में जंगल सत्याग्रह है, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है जनवरी 1922, तो उत्तर है इसका सिहावा नगरी।
अगला प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ होने पर सरकार ने रायपुर जिला काउंसिल को कब भंग किया? अगर रायपुर जिला काउंसिल के भंग होने की बात की जाए तो यह जो है वो 12 जून 1930 को भंग किया गया था, जिसका आदेश 15 जून 1930 को आ गया था। 12 जून 1930 को रायपुर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल को भंग किया गया, आरडीसी को, जिसका आदेश 15 जून 1930 तक जारी कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान इस राज्य में हुए जंगल सत्याग्रह उनके नेता सुमेलित नहीं है? क्वेश्चन में पूछा गया है कौन सा सुमेलित नहीं है। गट्टा सिल्ली जंगल सत्याग्रह नारायण राव मेघावाले सुमेलित है, रुद्री नवागांव जंगल सत्याग्रह छोटेलाल श्रीवास्तव जी सुमेलित है, तमोरा जंगल सत्याग्रह यति यतनलाल जैन जी सुमेलित है, मोहबना पोड़ी जंगल सत्याग्रह वी वाई तामस्कर जी ये सुमेलित नहीं है। तो हमारा उत्तर यही होगा, क्योंकि मोहबना पोड़ी क्षेत्र से जंगल सत्याग्रह हुआ तो नरसिंह प्रसाद अग्रवाल जी के नेतृत्व में हुआ है। उत्तर डी ऑप्शन इसका सही है, वी वाई तामस्कर इसका उत्तर नहीं है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान इस राज्य में जंगल सत्याग्रह हुए? मैं अभी पहले ही बोला, हमारे यहाँ मुख्य रूप से जंगल सत्याग्रह जो है वो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान होते हैं। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान यह जंगल सत्याग्रह, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। प्रश्न पर बात किया जाए, निम्नलिखित में से किस संधि द्वारा इस राज्य का बस्तर क्षेत्र मराठा नियंत्रण में आ गया? तो जब बात होता है दरिया देव के शासनकाल की, आप जानते होंगे दलपत देव के दो संतानें थी। दलपत देव शासन में रहते हैं 1731 से 74 तक, और इनकी दो संतानें थी, बड़ा पुत्र था वो था दरिया देव और छोटा पुत्र था वो था अजमेर सिंह। दरिया देव ये सत्ता में आते हैं बड़े पुत्र होने के नाते 1774 में जब उनकी मृत्यु होती है तो, और 76 तक ये शासन में रहते हैं। थोड़े अवधि के लिए शासन में आएंगे अजमेर सिंह छिहत्तर से सतहत्तर, क्योंकि दोनों भाइयों के बीच संघर्ष चलता है और उसी संघर्ष में जब ये भाग जाता है तो एक साल के लिए वो लगभग बैठे रहते हैं। फिर से कम बैक होता है किनका, दरियादेव का, और 1777 से लेकर 1800 तक ये राज करते हैं बस्तर क्षेत्र में। और जब कम बैक होता है तो संधि होता है एक, क्योंकि ये सहायता लेते हैं मराठों से और जयपुर जमींदारी विक्रम राजा विक्रम देव से, और उसी सहायता के परिणाम स्वरूप यह जो है पुनः अपने राज्य क्षेत्र पर अधिकार प्राप्त कर पाता है, और अधिकार प्राप्त कर पाता है तो एक संधि होता है। अब ओकर मन से हेल्प ले, फोकट में हेल्प नहीं करे हुई। 6 अप्रैल 1778 को कोटपाड़ की संधि, आज उड़ीसा में गया है वो, पहले वो बस्तर शासन का हिस्सा था। कोटपाड़ की संधि होती है और इसी कोटपाड़ संधि के तहत मराठों के अधीन आ जाता है बस्तर की स्वाधीनता समाप्त हो जाती है, पराधीन हो जाते हैं वो मराठों के अधीन। उत्तर है ऑप्शन सी। प्रश्न है, इस राज्य में मार्च 1922 के रायपुर जिला राजनीतिक सम्मेलन के समय गिरफ्तार हुए नेताओं में से एक थे। जब राजनीतिक सम्मेलन की बात आती है और क्यों राजनीतिक सम्मेलन हुआ तो जन जागरूकता के लिए। राजनीतिक सम्मेलन की बात आती है तो राजनीतिक सम्मेलन जन जागरूकता के लिए हुआ था। हम पढ़ते हैं इतिहास में 12 मार्च 1921 को बिलासपुर में आयोजित हुआ और 22 मार्च 1922 को रायपुर में आयोजित हुआ और दोनों हाईलाइट रहा। यहाँ माखनलाल चतुर्वेदी जी हाईलाइट हुए जो कर्मवीर पत्रिका के संपादक रहे हैं, और वहां जाके रविशंकर शुक्ल जी हाईलाइट हुए। तो उसी में पूछा जा रहा है रविशंकर शुक्ल के बारे में, इसका उत्तर है वो है ऑप्शन सी। प्रश्न है, सितंबर 1942 इस राज्य के एक विद्यार्थी रामकृष्ण सिंह ठाकुर ने नागपुर के में निम्नलिखित में से किस गतिविधि में भाग लिया? हम बात करते हैं 9 सितंबर 1942 की। तब ये लॉ के एक स्टूडेंट थे ठाकुर रामकृष्ण सिंह जी, और रामकृष्ण सिंह जी ने क्या किया था, जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो उसी आंदोलन के दौरान नागपुर हाई कोर्ट की बिल्डिंग में इन्होंने झंडा फहराता और इसी झंडा फहराने के आरोप में इनको ब्रिटिश पुलिस शासन के द्वारा गिरफ्तार की गई थी। तो हाई कोर्ट भवन में तिरंगा फहराना इसलिए हाईलाइट हुए थे। ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। प्रश्न है, 1741 में इस राज्य पर मराठा आक्रमण के समय रतनपुर राज्य का कलचुरी शासक निम्नलिखित में से कौन था? जब बात किया जाए 1741 में रघुजी प्रथम के सेनापति भास्कर पंत के आक्रमण के समय तो कलचुरी दो थे, एक रतनपुर राज्य के कलचुरी थे और दूसरा जो थे वो रायपुर राज्य के कलचुरी थे। और जब रतनपुर राज्य पर मराठा आक्रमण हुआ तो इस समय अंतिम शासक के रूप में शासन कर रहे थे वो थे रघुनाथ सिंह। रघुनाथ सिंह गद्दी पर थे। इन्हीं के समय 1741 में मराठा सेनापति भास्कर पंत का आक्रमण हुआ, अंतिम राजा थे ये। 1745 में इनकी मृत्यु, उसके साथ कलचुरी की अधिसत्ता समाप्त। तो उत्तर है इसका रघुनाथ सिंह, ऑप्शन ए सही जवाब। प्रश्न है, इस राज्य के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के पश्चात निम्नलिखित में से किसे यहाँ का डिप्टी कमिश्नर नियुक्त किया गया? जब डिप्टी कमिश्नर की बात होती है तो फरवरी 1855 दिमाग में आना चाहिए, क्योंकि मार्च 13 मार्च अठारह को, 13 मार्च अठारह को हड़पने की पूरी कार्रवाई कंप्लीट, नागपुर को कंपनी क्षेत्र में मिलाने की कार्रवाई कंप्लीट। और जैसे कंप्लीट होगा फरवरी 1855 में छत्तीसगढ़ में शासन के लिए पद का सृजन, डिप्टी कमिश्नर। और छत्तीसगढ़ में इस पद के सृजन के साथ पहले डिप्टी कमिश्नर बैठाए गए वो थे चार्ल्स इलियट। तो उत्तर होगा इसका चार्ल्स इलियट। देखिए ऑप्शन में ऑप्शन सी इसका सही जवाब। प्रश्न है, इस राज्य में कलचुरी वंश के शासन का संस्थापक इनमें से कौन से हैं? अगर कलचुरी की बात किया जाए तो कलचुरी दो क्षेत्रों में राज किए, मैं पहले ही बोल चुका हूं। एक रतनपुर राज्य के कलचुरी है और दूसरा रायपुर राज्य के कलचुरी है। अगर दोनों में पहले कौन आया तो बहुत इतिहास है इसका, पहले इन लोग शासन किए। एक हजार में कलिंग राज के सत्ता स्थापना के साथ शुरू होता है और चलता है 1745 तक। वहीं इनका शासन चलता है 1300 ईस्वी में कहानी शुरू होता है और 1750 तक, अमर सिंह तक। तो यहाँ पर आपको ये पूछा जा रहा है कलिंग राज इसका फाउंडर, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, कलिंग राज। प्रश्न अगला, इस राज्य में 1923 में झंडा सत्याग्रह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? जब झंडा सत्याग्रह की बात आती है तो इसकी पूरी गतिविधि शुरू हुई थी मार्च 1923 में जबलपुर से। हमारे यहाँ घटना घटता है 31 मार्च, वो 18 मार्च को था जबलपुर का। हमारे यहाँ घटना घटता है 31 मार्च 1923 को और बिलासपुर में टाउन हॉल में झंडा फहरा के सत्याग्रह शुरू किया जाता है 31 मार्च 1923। उत्तर है इसको ऑप्शन ए बिलासपुर। फिर बात किया जाए निम्नलिखित में से किस वर्ष में इस राज्य में हनुमान सिंह के नेतृत्व में सिपाही विद्रोह हुआ? जब हनुमान सिंह के नेतृत्व में सिपाही विद्रोह की बात आती है तो उसका उत्तर है अठारह है क्या घटना? तो 18 जनवरी अठारह को हनुमान सिंह, जो कि राजस्थान भैंसवारा के राजपूत थे, जिन्होंने 17 सिपाही साथियों के साथ मिलके सार्जेंट मेजर के पद पर पदस्थ सिडवेल की हत्या की थी और यहीं से सिपाही विद्रोह या सैनिक विद्रोह हुआ था रायपुर में। उत्तर है इसका 1858। प्रश्न अगला है, इस राज्य में प्रथम मराठा सूबेदार कौन था? सूबेदारी व्यवस्था में पहले जिक्र कर चुका हूं, छत्तीसगढ़ में सत्रह सौ अठारह अठासी से 1818 ये ऐसा अवधि है जिसमें व्यवस्था सूबेदारों के माध्यम से संचालित होती है। और सूबेदारी व्यवस्था में पहले सूबेदार होते हैं वो है महिपत राव। महिपत राव अठासी से 1788 से 90 तक ये सूबेदार रहते हैं महिपत राव। इसके बाद आते हैं कौन? विट्ठल, छियानवे तक रहेंगे, 90 से छियानवे। तो उत्तर है इसका महिपत राव, ऑप्शन ए सही जवाब है। प्रश्न है, इस राज्य में पांचवी छठी शताब्दी में शासन करने वाला शासक प्रसन्न मात्र किस वंश से संबंधित था? जब प्रसन्न मात्र की बात होती है तो प्रसन्न या प्रसन्न मात्र, इसका जो संबंध है वो सरभपुरी वंश से रहा है। सरभपुरी वंश का संस्थापक राजा सरभराज, उसका पुत्र नरेंद्र और नरेंद्र का पुत्र प्रसन्न या प्रसन्न मात्र। तो सरभपुरी वंश हमारा सही जवाब है।
अगला प्रश्न है, बस्तर में सन 1910 का आंदोलन किस स्थान से प्रारंभ हुआ था? जब बात होता है बस्तर के आंदोलन की तो 2 फरवरी 1910 वीर गुंडाधुर जी के द्वारा यह आंदोलन प्रारंभ किया गया पूसपाल बाजार के लूट के साथ। तो उत्तर है इसको ऑप्शन सी, पूसपाल बाजार। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में इस राज्य के ब्रिटिश प्रदेशों को मध्य प्रांत के एक संभाग के रूप में सम्मिलित किया गया? तो जब छत्तीसगढ़ को एक संभाग का दर्जा मिला, इस पर बात होती है तो छत्तीसगढ़ एक संभाग बना इस मध्य प्रांत बरार के अंतर्गत अठारह में। और इसी छत्तीसगढ़ संभाग का जो मुख्यालय बनाया गया वो था रायपुर। रायपुर संभाग मुख्यालय बनाया गया, न कि संभाग। रायपुर संभाग मुख्यालय बनाया। संभाग क्या बना था? छत्तीसगढ़ अठारह तो उत्तर होगा इसका ऑप्शन बी। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में रायपुर को इस राज्य की राजधानी बनाया गया? पहले ही चर्चा कर चुका हूं, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स पर हमको करेंगे। नाम मैं बता देता हूं, अगेन न्यू, आप समझ जाएंगे फिर राजधानी परिवर्तन उनका एक गतिविधि। निम्नलिखित में से किस जमींदारी से इस राज्य का प्रथम शहीद नारायण सिंह जी का संबंध है? वीर नारायण सिंह जी, आप जानते होंगे सोना खान जमींदारी से जमींदार थे, 35 वर्ष की आयु में जमींदार बने। सत्रह सौ पंचानवे में इनका जन्म हुआ था। 1835, 1830 में अपने पिता की मृत्यु के पश्चात ये जमींदारी संभाले थे। और आंदोलन होता है कब? अगस्त 1856 में। बेसिकली जो कहानी शुरू होता है सूखा के साथ। तो उत्तर है इसका सोना खान, ऑप्शन डी। प्रश्न है, इस राज्य में 1942 के रायपुर षड्यंत्र केस जब चल रहा था, क्या भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त में शुरू और ठीक महीना ये जुलाई का है। भारत छोड़ो आंदोलन घटना घटित होने के पूर्व निम्नलिखित में से कौन शामिल था? जो षड्यंत्र के उसमें मास्टरमाइंड थे वो थे परसराम सोनी जी, सुधीर मुखर्जी, रणवीर सिंह शास्त्री, ऐसा आपको नाम मिलेगा। तो उत्तर है इसका परसराम सोनी। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस काल में इस राज्य की सामंती रियासतें भारत संघ में शामिल होगी? जब रियासतों की बात होती है और भारत संघ में शामिल होने की बात होती है तो छत्तीसगढ़ में चौदह रियासतें थी, जिसको 1865 में वायसराय, तात्कालिक वायसराय जॉन लॉरेंस के द्वारा सामंती सनद प्रदान किया गया था। और चौदह रियासतें 1 जनवरी 1948 को भारत संघ में शामिल की जाती हैं। तो हमारे यहाँ जो भी रियासतें थी वो मध्य प्रांत बरार का हिस्सा बनी 1 जनवरी 1948। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी।
ये था आपके छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित महत्वपूर्ण MCQs जो आपके SI मुख्य भर्ती परीक्षा के लिए सहयोगी सिद्ध हो सकते हैं। मिलते हैं आपसे ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।